बलकि अपने आने वाली संतानों के लिए और अपने लिए बहुत धामतना हो बहुत धामतना हो यहांपर मेरे बहुत सारी माताय बहने आई हैं साथियों आपने देखा होगा कि हम बहुत जादा रूड़ीवादी परमपराओं को ढोते आए हैं एक घुंगट पर था जो कि हमारे समाज में बहुत ही बड़ी बीमारी है आप सभी मेरी माताय बहने यहां पर बैटी हैं इसलिए मैं जिक्र करना चाहूं नि कि जितने भी मेरी माताय बहने हैं वो सभी घुंगट धारन करती हैं आखिर क्यों? कभी सवाल किया है आपने मेरे भाई पुरुष भी तो यहां पर बैटे हैं लेकिन आप तो किसी के सर पे ना तो चुनी दिखाई ले रही होगी ना किसी का घूंगट क्या सिर्फ यह लुड़ी वादी सोच हम महिलाओं के लिए हैं हम सारी महिलाओं शाथी के पाद घूंगट करती हैं तो लोग क्या कहते हैं कि ससुराल में चली गई है सास एं ससुरें बहुत सारे लोग होते हैं इसलिए इन्हें घूंगट करना चाहिए क्योंकि यहां की बहू है अगर वा बहु है और जब हम बात समाना भी करते हैं तो एक जब बेटा मैं कहुंगी उसको दामाद जब अपनी ससुराल जाता है तो जब वा महिला अपनी ससुराल में घूंगट करना चाहिए आप मेरी मात्रस सहमें तो जब आता कालियों से समस्थन कीजिए करना चाहिए आवाज नहीं आई मेरी मात्रशक्ती की तो एक का फोगा जिस दिन आप अपना भूंगट उड़ार देंगी और कहने नी फुस्दा से कि आज हम महिला आपके कंधे से कंधा मिलाकर चलने के लायफ हो गई है तो हमें भी समान्दक अधिकार दीजिए और समान्दक अधिकार कभी मांगने से नहीं मिलता मेरी बेहनो हमें छीनना पड़ता है अभी मेरी बेहन चिला रही थी कि हमें चाहिए आजादी, मनुवाद से आजादी, चूड़ी से आजादी चाहिए नहीं, आप छिल आइस आजादी को क्योंकि ये हमारा हथ है और जब तक हम अपने हथ की लड़ाई नहीं लड़ेंगे आपको कोई भी हथिकार देने नहीं आएगा और इत्यास गवाँ है आप सभी जानते हैं कि इत्यास गवाँ है जब जब नारी के सम्मान की या उसकी आजादी की लड़ाई लड़ी गई है तो वो फुरुस्तों नहीं लड़ी है किसी महिलाओं ने उसको बड़ चरकर सयोग नहीं